Hello friends, welcome to our channel Bang On Theory. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Resume को लेकर। Resume सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके इंटरव्यू, आपके सिलेक्शन को लेकर। अगर आपका Resume काफ़ी अच्छा बना है, काफ़ी इंप्रेसिव है, तो उससे काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है इंटरव्यूअर पे, क्योंकि आपके सिलेक्शन से पहले ही आपका Resume जो है वो पहले ही इंटरव्यूअर या कंपनी के पास पहुँच जाता है। तो इसलिए Resume को अच्छा बनाना, उसमें की पॉइंट्स को नोट करना और उसका एक फॉर्मेट वो बहुत ज़रूरी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Resume को लेकर, और मैं आपके साथ जो Resume है वो शेयर भी करूंगा, आपको Resume वो प्रोवाइड भी करूंगा। तो वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और मैं काफ़ी सारी वीडियोस पहले ही लेके आ, आ चुका हूँ इंट्रोडक्शन को लेकर भी, और जॉब्स अपडेट को लेकर भी, और काफ़ी सारे ट्यूटोरियल सीरीज़ भी चल रही है। और आपको भी किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो उसको कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। Resume आपको जो वो मिल जाएगा, आप हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन करें, उसमें आपको Resume मिल जाएगा। और अगर आप चाहते हैं मैं आपको मेल कर दूं तो मैं आपको मेल भी कर सकता हूं, ठीक है। तो चलिए पहले देखते हैं और देखते हैं Resume को किस तरीके का फॉर्मेट होना चाहिए और किस तरीके के की पॉइंट्स उसमें और कौन सी चीज़ें ऐसी इंपॉर्टेंट हैं जो आपको नोट करनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपका इंट्रोडक्शन, Resume जो है वो काफ़ी सिंपल होना चाहिए। आ, सबसे मेन पहले बात करें लेंथ की, तो लेंथ जो है वो आ, एक या दो पेज के अंडर ही होनी चाहिए, क्योंकि आप CV नहीं बना रहे हैं, आप Resume बना रहे हैं, ओके। और दूसरी चीज़ ये है कि आप टेम्पलेट जो है वो देख के चूज़ करें। ज़्यादा अट्रैक्टिव का मीनिंग ये है कि आप कलर कॉम्बिनेशन जो उसमें यूज़ कर रहे हैं टेक्स्ट का, और जो उसमें फॉन्ट्स का कलर है वो ऐसा ना हो कि ज़्यादा ही कुछ भड़कीला सा कलर लगे। बहुत सिंपल सोवर Resume होना चाहिए, और Resume ज़्यादा अट्रैक्टिव ना भी हो तो नहीं चलेगा। आपके की पॉइंट्स अच्छे होने चाहिए, आपके स्किल सेट्स अच्छे लिखे होने चाहिए उसमें, ओके। तो सबसे पहले तो आपका इंट्रोडक्शन, ठीक है, और जो भी आप ये अपनी ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर जो भी प्रोवाइड करना चाह रहे हैं वो। देन आपका कैरियर ऑब्जेक्टिव, ठीक है। हर Resume के अलग अलग फॉर्मेट्स होते हैं, तो इस Resume का फॉर्मेट जो है वो इस तरीके का है। आप किसी और टेम्पलेट को फॉलो करेंगे तो उसका फॉर्मेट किसी और तरीके का होगा, उसमें टेबुलर स्ट्रक्चर भी हो सकता है। ये थीम काफ़ी अच्छी है और काफ़ी पॉपुलर थीम है, तो हम इस थीम के बारे में बता रहे हैं। और मैं आपके साथ ये Resume शेयर भी करूँगा, और ये Resume मैंने खुद अपने इंटरव्यू में, काफ़ी इंटरव्यू में इस्तेमाल करा है, ठीक है। तो इस वजह से मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। देन आपका कैरियर ऑब्जेक्टिव, कैरियर ऑब्जेक्टिव ये कोशिश कीजिए कि आप नेट से उठा के इसे पेस्ट ना करें, कोशिश करें कि इसे खुद लिखें, ठीक है। जो भी आप कैरियर ऑब्जेक्टिव लिखना चाह रहे हैं, क्योंकि इसके ऊपर आपसे क्वेश्चनिंग हो सकती है। देन आपके टेक्निकल स्किल सेट्स, तो स्किल सेट्स में आप आ, लैंग्वेजेस में जो है वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लिखें, ये नहीं कि आप यहाँ पे स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज भी लिखें। स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज के लिए आप अलग से इसमें फील्ड बना सकते हैं। तो लैंग्वेजेस में जो भी आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है, या आप किसी और ब्रांच से भी बिलोंग करते हैं, मैकेनिकल, सिविल, तो आपने स्किल सेट्स इसमें लिख सकते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम जो आप जानते हैं, ठीक है, जैसे मैकेनिकल वाले, सिविल वाले, वो ऑटोकैड वगैरह जो भी टूल्स वगैरह हैं वो नोट कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी कौन सी है, एंड्रॉयड या और कोई भी टेक्नोलॉजी, डेटाबेस टूल्स जो लिखना चाहते हैं वो, फ्रेमवर्क, किस फ्रेमवर्क पे आपने काम करा है, इन सब के ऊपर आपसे क्वेश्चनिंग हो सकती है। तो बहुत सोच समझ के लिखिए और कौन सी लैंग्वेज में आप बोलते हैं, ठीक है, आपकी नेटिव लैंग्वेज कौन सी है, ठीक है, वो लिख। फिर अपने एजुकेशन बैकग्राउंड के बारे में लिखें तो स्टार्टिंग करें अपने रिसेंट एजुकेशन बैकग्राउंड के बारे में। तो जो भी आ, आप बीटेक कर रहे हैं, बीसीए, एमबीए, जो भी आप कर रहे हैं उसके बारे में विद परसेंटेज एंड विद आपकी यूनिवर्सिटी। देन आपके ट्वेल्थ एजुकेशन और टेंथ एजुकेशन के बारे में विद परसेंटेज, ठीक है, और with school name, okay. Then आपकी कुछ स्किल्स स्किल सेट के बारे में, इंटरपर्सनल स्किल सेट के बारे में, ठीक है, जैसे कि आप टीम वर्क में बिलीव करते हैं, अडेप्टेबिलिटी आपकी स्किल है, डिसिप्लिन, कॉन्फिडेंट, टीम मैनेजमेंट, इन सबको बहुत सोच समझ के लिखिएगा। इन सबके ऊपर आपसे एग्जाम्पल पूछा जा सकता है, तो आप एग्जाम्पल बता सकते हैं कि आपने कॉलेज में टीम लीड करी है, या आप अपने स्पोर्ट्स से रिलेट करके बता सकते हैं। देन आपके हॉबीज इंटरेस्ट के बारे में, तो आपकी क्या इंटरेस्ट है, क्या हॉबीज हैं, उसको आप मेंशन करें यहाँ पे, ठीक है। और देन आपकी कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन, वो आप इससे ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा और लेंथ में, क्योंकि आप CV आप CV नहीं बना रहे हैं, आप Resume बना रहे हैं, ठीक है। तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपकी date of birth, gender, marital status और होम टाउन इतना काफ़ी है, ठीक है। देन इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका इंटर्नशिप, अगर आपने एक इंटर्नशिप की है तो आप वो नोट करें, या आपने दो या दो से ज़्यादा इंटर्नशिप करी है तो उसके बारे में जो आपकी ज़्यादा अच्छी इंटर्नशिप रही है जिससे आपने ज़्यादा नॉलेज ली है तो आप वो इंटर्नशिप्स के बारे में लिखें, कंपनी का नाम, उसका ड्यूरेशन, और आपने उस इंटर्नशिप में आप शॉर्ट डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं कि आपने क्या करा। जैसे कि इसमें लिखा है it was a three month internship program where I was worked as a mobile application development intern, और आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी, आप एपीआई डेवलप करते थे, मोबाइल फंक्शनैलिटी सपोर्ट करते थे और असाइनमेंट्स क्रिएट करते थे, ठीक है, as per the task. Then आप सेकंड इंटर्नशिप के बारे में भी लिख सकते हैं, ठीक है, जो भी आपकी इंटर्नशिप रही है उसके बारे में पूरी डिटेल में बता दें, ओके। देन कुछ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के बारे में ज़रूर लिखिएगा, ठीक है, जैसे कि आप किसी इवेंट के या किसी ई सेल के मेंबर या कोऑर्डिनेटर हैं, या आप स्टूडेंट एम्बेसडर हैं किसी एनुअल फेस्ट या इवेंट्स के, ठीक है, किसी भी यूनिवर्सिटी या किसी कंपनी से रिलेट करके, या आप स्टूडेंट वॉलंटियर हैं किसी फाउंडेशन के या किसी एनजीओ के, ठीक है। देन मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आपका प्रोजेक्ट। प्रोजेक्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, खाली आपको नाम लिख के नहीं छोड़ना है, उसके बारे में थोड़ा बहुत बताइए, ठीक है, दो या तीन लाइन में उसके बारे में थोड़ा शॉर्ट ओवरव्यू दीजिए। और हो सके तो अगर आपने वो प्रोजेक्ट गिटहब पे अपलोड कर रखा है तो गिटहब पे उस तो गिटहब की लिंक यहाँ प्रोवाइड करें, या प्ले स्टोर पे अपलोड है आपका अगर एंड्रॉयड प्रोजेक्ट है तो आप प्ले स्टोर की ये चीज़ें काफ़ी पॉइंट्स जो हैं ये काफ़ी इंप्रेस करते हैं और ठीक है, इससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है इंटरव्यू पे और आपका Resume जो है वो काफ़ी डिसेंट लगता है, ठीक है। तो इन चीज़ों का आप नोट कीजिए, अगर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कम से कम प्रोजेक्ट के बारे में कुछ बताइए, ठीक है।
और अपने जितने प्रोजेक्ट्स हैं दो या तीन उसके बारे में यहाँ लिखिए। देन अचीवमेंट्स और सर्टिफिकेशन के बारे में लिख सकते हैं, कौन कौन से सर्टिफिकेशन आपके बारे में, या आपने कोई जेन्युइन सर्टिफिकेशन कर रखा है किसी कंपनी से तो उसके बारे में लिखिए, ठीक है। उसकी लिंक भी यहाँ आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। जो भी अचीवमेंट्स आपने हासिल करें हैं, एट लास्ट कुछ सेमिनार वगैरह भी अगर आपने अटेंड करें तो उसके बारे में लिखिए, ठीक है। कोई वर्कशॉप्स अटेंड करी है उसके बारे में लिखिए, एंड एट लास्ट डिक्लेरेशन और आपका नेम। तो ये एक जेन्युइन Resume है और Resume आप कहीं से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं आपके साथ एक Resume शेयर करना चाहता था क्योंकि Resume को लेकर काफ़ी कंफ्यूजन रहता है, अलग-अलग वेबसाइट सर्च की जाती हैं और ढूंढा जाता है कि Resume किस तरीके से बनाएं, टेम्पलेट्स वगैरह सर्च की जाती हैं और काफ़ी लोगों के Resume एकदम मैच कर जाते हैं। तो आप टेम्पलेट से कोई मतलब नहीं होता है, आपका Resume जो है आपके पॉइंट से हाईलाइट होता है। तो आपके स्किल सेट्स और पॉइंट्स ऐसे होने चाहिए जिसके ऊपर अगर कोई काउंटर क्वेश्चन होता है तो आप उसको डिफेंड कर सकें, ओके। और ये Resume मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, जिस भी चीज़ के ऊपर आपको वीडियो चाहिए, आपके इंटरव्यू आने वाले हैं, आप प्लेसमेंट्स के लिए ट्राई कर रहे हैं या और किसी भी टॉपिक्स पे, तो मैं आ, उसके उसके ऊपर वीडियो लाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। तो उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने ग्रुप्स में, Whatsapp ग्रुप में, Telegram group में और अपने सोशल मीडिया में अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। और कोई प्रॉब्लम रही हो, ये जो Resume है अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी मेल आईडी लिख दीजिएगा, मैं आपको मेल कर दूंगा। और आप हमारा व्हाट्सएप Telegram ग्रुप ज्वाइन करेंगे तो ये उसमें ऑलरेडी शेयर किया जा चुका है, ठीक है। तो thank you friends. So thanks for watching, please support our channel, join and follow us.